क्यों आप लोग आई होप कि आप लोग अच्छी होंगे मैं नहा चुकी हूँ और आज जेवीका का एक्जाम है वो चले गई मुझे काफी लेट हो गया क्योंकि उसका नाइन ओक्लॉक आज बस आने वाला था तो उस इसाब से मुझे बहुत लेट हो गया और यहां पर सारे लोग टॉवल ऐसे ही चोड़ लेए मुझे सब टॉवल सूखने में डालना पड़ रहा है और आप मैं जा रही हूं किछन में जाओंगी क्योंकि मुझे बहुत सारा काम मेरा पड़ा हो है मैंने कुछ भी नहीं पड़ डाप सकत SOUND वोड़ चीज़े ठीक नहीं थी होड़ी इत डाडर करा मारत सम्भर बन चुका हिए जो को my सबसक्री बनकर बन चुकत है और इसमें साबर बना रगाै और खटा तो आज मूट कर गया क्योंकि आज मेरे हजबन का शूट नहीं था तो उन्होंने बोला साओध इंडिन वना दो इसलिए मैं बना रही गया जैसे इडली वड़ा यह सब क्या है गरम ही हम का सकते हैं उनको लंच बॉक्स में नहीं दे सकती क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो फिर अजिए टाइम मेरा फेवरेट है चाहे में डिनर में दे दो चाहे ब्रेकफस्ट में लंच में तो यह नारियल की ही चटनी है आपको ग्रीन लग रहा यह ग्रीन चटनी मतलब वो पुदिने वाली नहीं नारियल की चटनी है लिए थोड़ सा मैंने हरा धनिया इसमें डाल इसमें वाली ने टडका दे दिया और यह मेंदवाड़ का मैंने भिगो कर रखा तरात को उरत डाल तो वह मैंने पेस्ट बना लिया और प्लफ़ी बनने वाली मिझे ऐसे लग रहा और बहुत लोगों से बहुत कड़ा बनता है अंदर बहुत हार्ड होता है वैसा नहीं बनता तो यह इडली मेकर मैंने नया लिया है और आज मैं पहली बार बना रही हूँ इडली तो पता नहीं कैसा बनेगा यह अच्छा ही बनेगा नहीं तो अभी तक मेरे पास इडली मेकर जिसके मैं किया करती थी, माइक्रोवेब में, वो प्लास्टिक के उसमें बनाती थी, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता था, और सेफ में बनाना थी, तो इसलिए मैंने इस बार खरीदा, मैंने क्या खरीदा, मेरे हजबन ने लिया, बोला कि नहीं, तो में टुम एडली बनाना इह छोड़ तो मैं लेकर आता हूँ मुझे लगता है कि इसमें अच्छा ही बनेगा हुआ इसमें आर्ठ ओली बन सकता है इक वार में और हम छोटी तो दिखी कितनी देर में इटली मेकर में बनाने में मैं पहली बर बना रहे हु ना तो मुझे आइडिया नहीं माइक्रोब में तो 6 मिनट में ही बन जाता था 5-6 मिनट में तो यहां पर तेल गर्म हो चुक है और यह देखे बें दोड़ आपको देखनी के बाद ही लग रहा ह क्योंकि बिल्कुल सपंजी फुला फुला सा बन गया है और सॉप नहीं हो तो फिर बाद होगा तो खाने में भी नहीं अच्छा होगा और मतला पेट के लिए भी अच्छा नहीं आपको पता नहीं पीछे रिषेव है और इसारे ड्रॉर्स वो खोल कर रखा हुआ है तो ऐस फिर से वापस गरम कर लिया क्योंकि मुझे करना था सर्फ और कल मैंने एक पुलाओ बनाया था तो एक मेरे सब्सक्राइबर हो कह रही थे कि बीट रूट वाला पुलाओ अच्छा नहीं लगता तो सच बताँ डियर मुझे भी पसंद नहीं है लेकिन मेरे हजबन तोड़ा हेल्दी चीज़े खाना ज्यादा पसंद करते हैं तो उनके लिए मैंने बस डाल दिया वरना मुझे भी वो पुलाओ वो कलर वाला मुझे कुछ खास पसंद नहीं है तो इसलिए मैंने मेरे लिए नहीं बनाया था और यहां मैं अपने हजबन के लंच सर्फ कर रही हूं दे इनका ही आइडिया था कि आज यह बनाओ और बड़े बन से तो देखते हैं खाकर यह बताएंगे कि कैसा है क्या है और आई होप कि अच्छा ही हो क्योंकि जब हजबन बोल देंगे ओके तो मतलब ओके है अधरवाइस फिर मूट कराब हो जाता है यार इतने मेहनत से बनाओ और अगर कोई कहते ही कि अच्छा नहीं बनाओ तो थोड़ा सा दुख होता है कि यार मैंने बनाया उस बात का नहीं इस बात का कि मैं सबको अच्छा खाना नहीं दे पाई बनाकर उस बात का मुझे बहुत दुख होता है तो आजकल व्लॉग देखे कैसा लग रहा है आप comment कीजिए मुझे जरह अच्छ यचे comments कीजिये like कीजिए और यहाँ मेरे एजमिन मुझे मुझे बजाग कर रहे हैं कि यह आज मेरे तिल कर रहे हैं कि मैं तेरा हाथ ही चूमलू उपया थी कि पागल हो क्या कुछ भी कर रहे हूं और फिर रिश्व को माइ वो खिलाने को त्यारूं बट खाए सही का नहीं कर रहें को बता नहीं सकती Lazi कभी प्राटे बना रही है कभी बना राही हो कभी जो दिल में आ रहे कि कुछ तो और यहां पे दिखियास ने क्या किया ay recommendations यहां मैंने मतलब एक दिया रख्खा हुआ था उसको गिरा दिया सारी चीजे उलट-पुलट कर देता रेश्य जया है चलना सीकहा है सारी चीजे उलट-पुलट कर देता है तो आपको कभी उलट-पुलट चीजे देखे तो प्लीज माफ किजेगा क्योंकि कुछ नहीं कर सकते हैं और इस एज के बच्चे जिनके घर में वो समझ सकते हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते हो इसके लिए आप बस ठीक करोगे फिर खराब करेगा तो गर्मिया भी बहुत पढ़ रही है प्लांट्स ऐसे सूख जा रहे हैं मालम नहीं तो मुझे याद आगी है पानी नहीं दाला था आज मैंने तो हमने तो खा लिया लेकिन प्लांट्स को भूखे रखना सही नहीं है क्योंकि वो भीचारे बोल नहीं सकते और मौसम इतनी गर्म पढ रही है कि आपको पानी याद से डाला चाहिए अपमें प्लांट्स में तो मेरा काम अभी का हो चुका है मैं तो जब लगेगा तो आप लोको जरूर मैं बताऊंगी और कैसा है क्या नहीं दिखाऊंगे मैं क्योंकि यह जो टेबल पर बुक्स रखे ना यहां पर थोड़ा सा मेरे को मुश्किल होता है रिशेव गिरा देता है या कोई भी तो थोड़ा सा उपर हैंग करना है तो इसलिए मंगाया मैंने अब देखे कब मिलता है कब बढ़ाएं लगाएंगे मालुम नी पड़ा क्यो इसलिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है आई होप कि यह व्लॉग पसंद आएगा तो प्लीज अपने अच्छे चे कमेंट्स कीजेगा लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और नए है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करना ना बोले नेक्स व्लॉग में फिर में लोगें बा बाइ